बीजेपी विधायक इश्वर सहू को कमजोर प्रत्याशी माना जा रहा था लेकिन उन्होंने 36 गड़ के साजा निर्वाचन शेत्र से 7 बार के कॉंग्रेस विधायक और कैबिनेट मंत्री रविंद्र चौबे को हरा दिया बीरानपुर गाउं के रहने वाले सहू जो नागपुर में रिक्षा चलाते थे ने इस साल 8 एप्रेल को गाउं में भड़की सामप्रदाइक हिंसा के दौरान अपने बड़े बेटे को खो दिया था दो चार पाई और जरूरी सामान के साथ दो कमरे के छप्रवाले घर में रहने वाले साहू को मौजूदा 36 गड़ विधान सबा में सबसे गरीब विधायक के रूप में गोशित किया जा रहा है उनके परिवार ने एक आम मजदूर को विधायक बनाने के लिए प्रधान मंत्री मोदी का आप भार व्यक्त किया मंगलवार को राइपूर से अपने गाउं पहुंचे सहु का स्वागत करने के लिए आसपास के लागों से लोगों की भीड उमण पड़ी लोगों को उम्मीद है कि वो शेत्र में कई सालों से रुके पड़े विकास कार्ये को पूरा करेंगे साहु ने अपने गाउं के लोगों को भरोसा दिलाए कि वो अपने दो कमरे के मौझूदा घर को छोड़ने के बारे में नहीं सोच रही है और हमेशा उनके बीच रहेंगे और विकास करेंगे